Welcome to science Masti. Science Masti के ऑनलाइन क्लासेज में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था acid base salt के बारे में, बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़े थे, उसी में से अब अब हम लोग रिएक्शन की ओर चल चुके हैं ताकि रिएक्शन के बारे में समझ सकें। तो रिएक्शन के बारे में समझने, समझते समय हमने पहला जो रिएक्शन पढ़ा था वो पहला रिएक्शन था न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का। उसमें हमने एक बड़ा ही अच्छा चीज़ समझा था कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या है, जब एसिड और base दोनों मिलकर, जब एसिड और base मिलते हैं तो इससे रेस्पेक्टिव साल्ट वाटर का फॉर्मेशन होता है, क्योंकि H और OH अर्थात हाइड्रोजन आयन और प्लस हाइड्रोक्साइड आयन दोनों मिलकर H2O का निर्माण करते हैं, वाटर बनता है और बाकी जो चीज़ बचा रहता है वो साल्ट बनाता है। तो हम लोगों ने ये चीज़ पढ़ा था, ये पढ़ा था किसके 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 रिलेटिव में, जब एसिड को base के साथ रिएक्शन कराएंगे। अब आता है कि सिर्फ अगर एसिड का एसिड को metal ऑक्साइड के साथ करे, उसी में वीडियो में मैंने ये भी बताया था कि एसिड का अगर metal ऑक्साइड के साथ करें तो जब metal ऑक्साइड क्या चीज़ हो गया, ऐसा ऑक्साइड जिसमें ऑक्सी ऐसा ऑक्साइड या ऐसा कंपाउंड जिसमें ऑक्सीजन उपस्थित हो और एक metal हो, एक metal और एक ऑक्सीजन हो, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, metal ऑक्साइड कहते हैं। दूसरा चीज metal ऑक्साइड कहते हैं। अब metal ऑक्साइड जब वाटर, metal ऑक्साइड जब एसिड के साथ मिल रहा था तो वो बना रहा था, क्या चीज़ बना रहा था, वो साल्ट प्लस वाटर बना रहा था। एक चीज़ थोड़ा सा दिमाग में आ रहा है कि साल्ट प्लस वाटर जो बना रहा था तो साल्ट प्लस वाटर तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में भी बना रहा था, अर्थात जब metal ऑक्साइड एसिड के साथ मिलता है तो साल्ट प्लस वाटर बनाता है। तो एसिड एक तो एसिड है ही है, अब metal ऑक्साइड किसका होगा, metal ऑक्साइड base के रूप में काम कर सक काम करता है। चलिए जैसा कि हम लोग एक देखते हैं, यहाँ पर हम लोग के सामने एक लिखा गया है M G O plus two H C L बन जाता है M G C L two plus H two O, अर्थात एम जी ओ हो गया मैग्नीशियम ऑक्साइड और टू एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के एसिड मिलकर बना रहा है magnesium chloride plus H two O. Magnesium chloride क्या है, साल्ट है, और एच टू ओ क्या है, वाटर है। तो इसमें ये तो ये जो है सो हमारा एसिड है ही। अब ये ये हमारा किसका काम करने लगा, base का काम करने लगा। चलिए दूसरा चीज़ हम लोगों ने ये पढ़ने के बाद अब पढ़ेंगे कि metal के साथ, metal जब एसिड के साथ रिएक्शन किया तो metal ऑक्साइड जब एसिड के साथ रिएक्शन किया तो non metal किसके साथ रिएक्शन करेगा, base के साथ करेगा। अब non metal base के साथ जो रिएक्शन करता है, इसमें non metal भी क्या करता है, base क्या करता है, base और non metal मिलकर रिस्पेक्टिव साल्ट प्लस वाटर का फॉर्मेशन करते हैं। अर्थात इसमें भी जो non metal ऑक्साइड हुआ, जो non metal ऑक्साइड हुआ वो क्या चीज़ हुआ, एसिडिक इन सॉल्यूशन होगा, मतलब नेचर उसका क्या हो जाएगा सॉल्यूशन में एसिडिक हो जाएगा, तभी जाकर एक एसिड और एक base मिलकर किस चीज़ का निर्माण करते हैं, साल्ट प्लस वाटर का निर्माण करते हैं। अर्थात कहने का मतलब क्या हुआ कि जो हमारा जो ये, अ, metal में, अ, जो metal ऑक्साइड और, अ, एसिड मिला तो वो भी साल्ट प्लस वाटर दिया, एसिड और base मिला तो वो भी salt plus, अ, salt plus water दिया। और उसी प्रकार non metal ऑक्साइड और non metal ऑक्साइड और बेसिक बे, base जब मिला तो वो भी हमको क्या दिया, वो भी हमको साल्ट प्लस वाटर दिया। तो ये चीज़ दिमाग में कॉपी कर लो इस बात को कि जब एसिड प्लस base मिला, एसिड और base मिला, तो एसिड और base मिलकर हमें दिया, एसिड और base मिलकर हमको दिया न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जिसके तहत साल्ट प्लस वाटर बना। उसी प्रकार जब metal ऑक्साइड और एसिड मिलेगा तो वो भी हमको देगा साल्ट प्लस वाटर देगा। उसी प्रकार जब non metal ऑक्साइड और plus non metal oxide plus क्या चीज़ मिला, अ, base मिला, तो वो भी हमको देगा, अ, हमको देगा क्या चीज़, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के तहत जो बनता है साल्ट प्लस वाटर देगा। देखिए यहाँ पे reaction of bases with non metal oxide, non metal oxide, non metal oxide, compound, जो non metal ऑक्साइड कंपाउंड होता है वो कैसे कंपाउंड होता है, contains oxygen and non metal. क्या चीज़ रखता है, कंटेन रखता है non metal और ऑक्सीजन रखता है इन इट्स केमिकल फार्मूला, ये अपने केमिकल फार्मूला में। For example carbon dioxide C O two, sulphur dioxide S O two. मतलब कि सीधी सी बात समझो कि metal है और उसमें ऑक्सीजन मिला हुआ है और वैसा कंपाउंड metal ऑक्साइड, और सल, अ, और non metal है और ऑक्सीजन मिला हुआ है तो non metal oxide. When a base react with non metal oxide both neutralize each other, दोनों एक दूसरे को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। इसीलिए लिए मैंने कहा है, ध्यान देना बात को, कि non metal किसका काम करेगा, एसिड की तरह काम कर लगता है। Neutralize each other resulting respective salt and water are produce. और इसका रिजल्ट क्या होता है, रेस्पेक्टिव साल्ट और वाटर प्रोड्यूस होता है। Base plus non metal and respective salt, देखो यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे एक एरो छूट गया जो आप नोट करते समय देख लीजिएगा। Base plus non metal oxide जब मिल के आएगा तो क्या बनाएगा, रेस्पेक्टिव साल्ट प्लस वाटर बनाएगा। अब चलिए एक एग्जाम्पल्स को देखते चलते हैं। Two N O sodium oxide, अब जैसे ही अब जैसे ही सोडियम ऑक्साइड मिला प्लस सी ओ टू के साथ तो वह बना दिया N A two C O three plus H two O, sodium carbonate. और क्या चीज़ बना दिया, sodium, sorry sorry sodium hydroxide. वही तो मैं बोला कि, अ, सोडियम पहले कैसे आएगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड अब सी ओ टू से मिला। और तुम जानते हो कि सी ओ टू क्या चीज़ है, कार्बन डाइऑक्साइड क्या चीज़ है, कार्बन डाइऑक्साइड है आपको, अ, अ, कार्बन डाइऑक्साइड होगा non metallic compound, non metallic, compound कैसे, क्योंकि देखो सी क्या है, कार्बन non metal है। अब नॉन मेटालिक ऑक्साइड जब मिला two N O H, sodium hydroxide इसको कहते हैं, हम एन ए से पढ़ रहे थे, टू एन ओ एच के साथ जब मिला सोडियम हाइड्रोक्साइड अर्थात base के साथ मिल गया, ये हो गया आपको base, ये हो गया base. अब base मिल गया आपको किसके साथ, base मिल गया आपको नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ, तो ये बना दिया आपको N A two C O three sodium carbonate, जो कि होता है, अ, साल्ट है, plus H two O water बना दिया। अदर एग्जाम्पल्स देखिए, दूसरे एग्जाम्पल देखिए, चूंकि मैं एग्जाम्पल्स को बहुत ज़्यादा, अ, आपको देता हूँ ताकि आपको उससे दिक्कत ना हो। C A, C A O H का whole twice plus C O two मिलकर क्या बना दे रहा है, C A C O three plus H two O बना दे रहा है। क्या क्या बना दे रहा है, C A C O three plus H two O बना दे रहा है। अर्थात सी ए सी ओ थ्री का मतलब हो गया कैल्शियम कार्बोनेट और सी ए ओ एच का होल ट्वाइस हो गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। सब चीज़ आप पढ़े हुए हैं तो ये मिलकर बना दिया। इसमें भी आप देखिए सी ए ओ एच का होल ट्वाइस base है, सी ओ टू क्या होगा नॉन मेटालिक ऑक्साइड हो गया, मिलकर बना दिया सी ओ सी ओ थ्री अर्थात, अ, साल्ट बना दिया और प्लस एच टू अर्थात एच टू ओ अर्थात वाटर बना दिया, साल्ट प्लस वाटर बना दिया। तो अभी तक तीन तरह चीज़ के बारे में पढ़े। एक है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन जिसमें एसिड प्लस base मिलकर किस चीज़ को बना रहा था, एसिड प्लस base मिलकर आपको बना रहा था, एसिड प्लस base मिलकर आपको बना रहा था साल्ट प्लस वाटर। उसी प्रकार जब एसिड मिला मेटालिक ऑक्साइड के साथ तो वो भी बनाया साल्ट प्लस वाटर, और जब base मिला मेटालिक ऑक्साइड के साथ, नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ तो वो भी बना साल्ट प्लस वाटर। सिर्फ अंतर यही है कि एसिड मिला मेटालिक ऑक्साइड के साथ और base मिला नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ, और दोनों क्या बनाया, साल्ट प्लस वाटर बनाया। When an acid react with a metal oxide both neutralize each other and this reaction respective salt and in this reaction respective salt and water are formed as we saw in neutralization reaction. जैसे हमने न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन देखा, so it can be said that metal oxide are basic in nature. तो हम लोग क्या से क्या चीज़ कह सकते हैं कि metal ऑक्साइड जो है बेसिक इन नेचर है, किसके साथ, जब एसिड के साथ है। अब वही non metal metal oxide को क्या कह सकते हैं कि non meta metal oxide acidic in nature है। ये बात को समझ कर रखना। Similarly when a base react with a non metal oxide both neutralize each other and this reaction respective salt and water are formed, so it can be said that non-metal oxide or non-metal oxide are acidic in nature. Reaction of acid with metal, अब metal oxide के साथ कर लिया है तो अब क्या करते हैं metal के साथ। तो अब क्या होगा कि जब ऑक्सीजन की कमी है तो भाई यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे सिर्फ साल्ट और प्लस हाइड्रोजन बनकर रह जाएगा, मतलब जल नहीं आएगा। इसमें अंतर इतना हो गया। अब समझो इसमें साल्ट प्लस हाइड्रोजन बना, मतलब रिएक्शन ऑफ acid जब metal के साथ सिर्फ हुआ, metal ऑक्साइड के साथ नहीं हुआ, तो साल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस मिला। उसी प्रकार जब reaction of base, reaction of base, base किसके साथ होगा, रिएक्शन ऑफ base जब होगा आपको, रिएक्शन ऑफ base जो है, रिएक्शन ऑफ base जो होगा आपको, उसी प्रकार रिएक्शन ऑफ base, जो base का रिएक्शन होगा वो रिएक्शन हो जाएगा आपको किसके साथ, आ, वो हो जाएगा। फिर जब होगा non metal के साथ तो वो भी क्या देगा, हाइड्रोजन, वो भी देगा हमें हाइड्रोजन और प्लस, आ, साल्ट। तो ये चीज़ देखिए, reaction of acid with metal, acid give hydrogen gas along with respective salt. Acid क्या देगा, acid देगा हमको हाइड्रोजन गैस किसके साथ, रेस्पेक्टिव साल्ट भी देगा और हाइड्रोजन गैस भी देगा। यहाँ पे देखो ये जो कोड वर्ड है इसको ध्यान से देखना, metal प्लस acid, metal मिला acid के साथ बना दिया साल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस, ठीक है। उसी प्रकार एग्जाम्पल हो गया इसका, अब एग्जाम्पल देख लो, Z N plus two H C L, Z N क्या है, जिंक क्या चीज़ है, metal है, टू एच सी एल क्या है, acid है, मिलकर Z N C L two बना दिया, Z N C L two क्या चीज़ है, जिंक क्लोराइड क्या चीज़ है, आ, आपको साल्ट हो गया और प्लस एच टू दे दिया, हाइड्रोजन गैस दे दिया। अब देखिए यहाँ पे कि बहुत सारा एग्जाम्पल्स मैंने दिया है कि टू एन ए मिलकर टू एच सी एल के साथ टू एन ए सी एल दे दिया प्लस एच टू दे दिया, इस तरह का सब आपको दिया गया, इस तरह का सब दिया हुआ है। उसी प्रकार acid is not stored in metallic conductor, acid को कभी मेटालिक कंडक्टर में स्टोर नहीं किया जाता है। As acid and metals can easily react, जैसे कि acid और acid और metal जो है बहुत इजीली रिएक्ट कर सकता है, इसलिए कभी भी देखना कि वो प्लास्टिक के कंटेनर में रखा जाता है, ना कि आपको प्लास्टिक के कंटेनर में रखा जाता है, ना कि आप देखिएगा कि उसको कभी भी, अ, आपको, अ, आ, ये क्या कहते हैं, लोहा के बर्तन में या एल्यूमिनियम के बर्तन इस सब में रखा जाता है, नहीं रखा जाता उसको, इसी के लिए। चलिए reaction of bases with metal, reaction of base metal के साथ कैसे होगा? When base react with metal it produce salt plus hydrogen gas. ये तो तुम भी जानते थे कि भाई जब reaction of base with metal भी metal जब होगा, रिएक्शन ऑफ base का जब metal के साथ होगा तो वो भी क्या करेगा, वो भी इस बार अब metal से भी होगा, मतलब ऑक्साइड में सिर्फ non metal के ऑक्साइड से होगा, लेकिन जब रिएक्शन metal के साथ base का हो सकता है तो उसमें क्या होगा कि एल्किली प्लस metal, एल्किली क्या चीज़ होता है, आ, तुमको base का ही एक अलग नेम है, base का ही अलग नेम अल्कली है, अल्कली भी है, और अल्कली प्लस metal तो ये भी respective salt plus hydrogen gas देगा। अर्थात metal के साथ मिला जब एसिड तो वो भी वही चीज़ दिया, salt, salt plus hydrogen gas, और base भी जब मिला तो वो भी दिया salt plus hydrogen gas. No all metals do this type of reaction, लेकिन सारे metal इस तरह का रिएक्शन नहीं करेंगे, हम जो दो दिए हैं जनरली ये करते हैं ऐसा। चलिए अब reaction of carbonate and bicarbonate की बारी। तो चलिए अब reaction of carbonate and bicarbonate with acid हम लोग पढ़ते हैं। अभी तक हमने जिन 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 रिएक्शन को पढ़ा, आप नोट से पढ़िएगा और एक बार वीडियो देखिएगा ज़रूर, आपको सब समझ में आ जाएगा। चलिए, acid give C O two gas and respective salt along with water when they react with carbonate. जब वो कार्बोनेट के साथ react करते हैं तो क्या क्या चीज़ देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं, वाटर देते हैं, साल्ट देते हैं। अर्थात एक चीज़ बढ़ गया। देखो दिमाग में बात को समझने पर सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। पहला चीज़ में क्या था कि पहला में था कि साल्ट प्लस वाटर दे रहा था, तो उसके बाद दूसरा में क्या हुआ, जब metal के साथ रिएक्शन हुआ हाइड्रोजन प्लस वाटर दिया, और अब बाइकार्बोनेट और कार्बोनेट के साथ हो रहा है तो क्या हो रहा है, carbon dioxide plus water plus salt दे रहा है। जैसे देखो N O two C O three sodium carbonate plus two H C L, two H C L hydrochloric acid के साथ मिल रहा है तो two N A C L plus C O two plus H two O, अर्थात टू एन ए सी एल का मतलब, अ, sodium chloride plus C O two का मतलब हो गया carbon dioxide plus H two O, अर्थात, अ, एच टू ओ का मतलब हो गया वाटर। तो इस तरह से हम लोगों ने ये चीज़ देख लिया कि यहाँ पे क्या हुआ कि, अ, अ, यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ साल्ट का, फिर कार्बन डाइऑक्साइड का, फिर हाइड्रोजन का, और बाकी सारे आपको सारे को देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए इतना सारा रिएक्शन लिख लीजिए ना, ताकि एग्जाम में किसी रिएक्शन के बारे में पूछे तो हमको दिखते ना, हम सारे रिएक्शन को बता सके। Reaction of acid with bicarbonate, bicarbonate के साथ होगा तो क्या होगा, एस, जब एसिड बाइकार्बोनेट के साथ मिलेगा तो ये भी salt plus carbon dioxide plus water देगा।
देखिए जैसे कि क्या हो रहा है, N A S C O three plus H C L मिलकर दिया N A C L C L plus C O two plus H two O. अब यही N A H C O three जो है यही हमारा कहलाता है क्या चीज़, यही कहलाता है बाइकार्बोनेट। ठीक है, तो ये मिलकर एन ए सी एल मतलब sodium chloride, C O two carbon dioxide plus H two O मतलब हाइड्रो, हाइड्रोजन अति तुमको दे दिया वाटर, मतलब ये तीनों चीज़ दे दिया ये मिलकर। देखो sodium carbonate is also known as, sodium carbonate को हम लोग और जानते हैं नाम से sodium hydrogen carbonate, sodium hydrogen carbonate, baking soda, baking powder, वो है बेकिंग पाउडर निर्माल, निरमा, तो उसका फॉर्मूला भी यही होता है N H C O three. Baking powder के रूप में भी जानते हैं, ब्रेड सोडा और बीकर बाइकार्बोनेट ऑफ सोडा, ये सब नाम से भी जानते हैं। तो ये नाम भी याद रख लेना कि कोई पूछे तो, ताकि दिक्कत ना हो। इन जनरल सामान्य तौर पे if we we use weak acid then the reaction will be weak. अगर हम वीक एसिड को, अ, यूज करेंगे तो रिएक्शन क्या होगा, वीक होगा। स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करेंगे, अ, स्ट्रॉन्ग एसिड क्या करेंगे तो, अ, जो आपका, अ, रिएक्शन होगा वो भी स्ट्रॉन्ग होगा, अर्थात तेजी से होगा। Generally bases do not reach, do not react with carbonate and bicarbonate, so here we are not interested to see the reaction of bases with carbonate and bicarbonate. Generally जो कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ base रिएक्शन नहीं करते, इसलिए हम थोड़ा भी इंटरेस्टेड नहीं है उसके बारे में पढ़ने का। जब करवे नहीं करते तो उसे पढ़ने का क्या जरूरत है। चलिए अब आपने ये चीज़ पढ़ा है, अब मैं क्या करूँगा, सबका एक्सपेरिमेंट बता दूंगा, जैसे कि कंडक्शन ऑफ electricity. आपको नोट जो दिया उसको सेकेंड में लिखना है, फर्स्ट में ये वाला नोट लिखना है, कल उसका वीडियो भी आ जाएगा। Okay, good bye, take care.